नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की मैनपुरी सीट, रामपुर सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं। भाजपा ने इस सीट पर रघुराज शाक्य को उतारा है। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो यहाँ मैनपुरी सीट पर आ, आ, यादव का जो वोट बैंक है वो साढ़े चार से पाँच लाख है और शाक्य का जो वोट बैंक है वो साढ़े तीन लाख है। अब यहाँ पर ये देखना ज़रूरी है कि आखिरकार जो ये एक से डेढ़ लाख का वोट बैंक का जो अंतर है ये किसके खाते में जाने वाला है, क्या वो भाजपा है या फिर सपा है। देखिए, आपको बता दें कि यहाँ एक बड़ा खुलासा हुआ है। रघुराज शाक्य ने यहाँ पर mulayam singh yadav और shivpal yadav को अपना गुरु बताया था। जब भाजपा में यहाँ उनका उम्मीदवार के उस पर तौर पर नाम घोषित हुआ, उसके तुरंत थोड़ी देर बाद वो mulayam singh yadav के समाधि के पास जाकर वहां पुष्प अर्पित कर, करते नजर आए, नमन करते नजर आए। उसके बाद से उन्होंने कहा कि ये दोनों तो मेरे गुरु हैं, राजनीति के हर दाव पैच मैंने mulayam singh yadav और shivpal yadav से सीखे हैं। अब यहाँ ये सवाल उठ रहे हैं कि जब आप अपने को अपना गुरु मानते थे तो गुरु के खिलाफ कैसे आप यहाँ पर खड़े हो गए। कुछ इन्हीं सवालों के बीच में भाजपा भी गिर गई है। देखिए, यहाँ पर इसलिए माना जा रहा है कि भाजपा वापस ले सकती है नामांकन पत्र और कहीं ना कहीं रघुराज शाक्य का इस्तीफा तय माना जा रहा है, क्योंकि रघुराज शाक्य ने जब एक बार पार्टी से बगावत कर दी तो दूसरी बार क्या वो भाजपा से बगावत नहीं करेंगे? या फिर यहाँ ये सवाल भी उठ रहा है कि अगर बाय चांस भाजपा मैनपुरी से नहीं जीतती है तो क्या रघुराज शाक्य वापसी कर सकते हैं सपा में? इसी डर की वजह से भाजपा यहाँ इस्तीफा लेने की बात कर रही है। अब ये देखना है कि क्या ये इस्तीफा वाकई में लिया जाएगा या फिर सिर्फ ये एक चुनावी बातें नजर आ रही हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं, देखिए ये तो पाँच दिसंबर को पता चलेगा। लेकिन यहाँ अगर देखा जाए जिस तरीके से रघुराज शाक्य लगातार यहाँ घिरे नजर आ रहे हैं, उसको देखकर कहा जा सकता है कि इतनी बातें होने के बाद तो शायद वो अपना नामांकन पत्र और साथ में इस्तीफा भी दे सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर आपसे मिलेंगे किसी दूसरे मुद्दे पर। तब तक के लिए देखते रहिएगा S P N nine news. धन्यवाद।